हम इस वीडियो में वैसे स्टूडेंट जो खासकर Jamia Millia Islamia में Diploma Engineering का जो भी स्टूडेंट्स entrance exam देना चाहते हैं, आज के इस वीडियो में किस तरीके से आपको तैयारी करना है उसके बारे में बात करेंगे। ऑलरेडी हमारे काफ़ी सारे स्टूडेंट Diploma में सेलेक्टेड भी हैं, उनके उनको गाइडेंस कह लीजिए या as a teach as a online classes के थ्रू कह लीजिए, काफ़ी सारे स्टूडेंट Diploma में सेलेक्टेड हैं। तो मैं बेसिकली आपको एक एक्सपीरियंस के बेस में बताऊंगा किस तरीके से तैयारी करनी चाहिए आज के हिसाब से। सबसे पहले तो ये कि आप जामिया के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाएंगे। अभी थोड़ा हम कुछ बेसिक डिटेल के बारे में बात करेंगे, उसके बाद किस तरीके से लाइक तैयारी करना चाहिए उसके बारे में। आपको इस पर सिंपली क्लिक करना है। यहाँ पे जैसे जब क्लिक करेंगे एक न्यू आइकन इस तरीके से ओपन हो जाएगा। Then आपको स्क्रॉल करते हुए नीचे आना है। यहाँ पे आने के बाद आपको एडमिशन का सेक्शन दिख रहा है। अब एडमिशन वाले सेक्शन में आएंगे तो देखिए यहाँ पे जैसे Jamia Millia Islamia का प्रोस्पेक्टस हो गया, तो Diploma का entrance exam भी इसी में ही मेंशन है। इसके अलावा आप फॉर्म अप्लाई करने के लिए अगर आप Diploma का फॉर्म फिल करना चाहते हैं तो उसके लिए भी यही लिंक है, इस लिंक के थ्रू आपको फॉर्म डालना है। बाकी ये लिंक रहा, इस लिंक ये तो प्राइवेट वाले के लिए। सिंपल अगर लास्ट डेट कट ऑफ देखना चाहता है Diploma का तो इस लिंक से देखेंगे, और अगर syllabus देखना चाहते हैं तो इस लिंक से आप syllabus देख पाएंगे। ठीक है, अभी हम सबसे पहले क्या करते हैं, प्रोस्पेक्टस में जो इन्फॉर्मेशन है वो बता देते हैं, एंड उसके बाद फिर हम बेसिक डिटेल जो भी है, पहले तैयारी कैसे करना है उसके बारे में बात कर लेंगे। ये रहा Jamia Millia Islamia का इस साल का यानी प्रोस्पेक्टस, आप देख सकते हैं बड़ा डिफरेंट तरीके से बनाया गया है, मतलब यूँ कह लीजिए। बट इन सब में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि आप फॉर्म अभी भी फिल कर सकते हैं। थर्ड अप्रैल तक फॉर्म फिल करने का लास्ट डेट है, और इसके बाद नेक्स्ट अगर बात करें थर्ड मार्च से स्टार्ट हो चुका है फॉर्म फिल होना। अगर बाई the way आप कोई गलती कर जाते हैं, हालांकि नहीं गलती करिए तो आपके लिए बेहतर होगा, वैसे गलती अगर कर जाते हैं फॉर्म में तो फोर अप्रैल से सिक्स अप्रैल के बीच में आपको करेक्शन करने का मौका मिला है। नेक्स्ट अगर हम बात करें यहाँ पे तो entrance जो होने वाला है, entrance के बारे में थोड़ा सा हम लास्ट में, क्योंकि सिस्टमेटिकली इस प्रोस्पेक्टस में मेंशन है तो हम चाहते हैं कि उसी हिसाब से आपको बताते चले। देखिए सबसे पहले तो यह कि आपको फॉर्म ही फिल करना होगा, और फॉर्म फिल करने का जो चार्जेज इन्होंने रखा है वो आपका सेवन हंड्रेड रखा है कुछ, तो मे बी एटीएम के चार्ज के अराउंड हो सकता है सेवन ट्वेंटी या सेवन ट्वेंटी वन के आसपास पे करना पड़े। जो भी स्टूडेंट अभी तक नहीं फिल किए फिल कर ले। थोड़ा सा उससे पहले आपका जो यानी आप अगर Diploma के बारे में डिटेल चेक करना चाहते हैं, जैसे कितने यहाँ पे Seats हैं वो देखना चाहते हैं, तो बेसिकली आपको यूनिवर्सिटी पॉलिटेक्निक का एक आइकन होगा, यानी डिपार्टमेंट होगा, उसी में ही आपको मिल जाएगा। सो, उससे पहले हम आपको Diploma के बारे में बताते हैं। जामिया में Diploma दो तरीके का है, एक रेगुलर दूसरा सेल्फ फाइनेंस है। सर्टिफिकेट दोनों का सेम ही मिलता है, कोई अलग नहीं मिलता है। हाँ, नॉलेज के बीच में थोड़ा सा फ़र्क हो सकता है, हो सकता है कि जो रेगुलर के स्टूडेंट हो उनके पास ज़्यादा नॉलेज हो और सेल्फ फाइनेंस का कम हो, मगर अगर सेल्फ फाइनेंस वाले सेल्फ फाइनेंस के जो स्टूडेंट अगर वो भी अच्छे से पढ़े होंगे तो ऐसा कोई लैंग्वेज वो वाला बैरियर नहीं कि हाँ रेगुलर वाले स्टूडेंट उनके पास ही ज़्यादा नॉलेज होगा सेल्फ फाइनेंस का, ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन उससे पहले आप ये जान जाइए कि Seats कितने हैं। थ्री ईयर का कोर्स है पहला, दोनों यानी कि सेल्फ फाइनेंस भी रेगुलर है, लेकिन अगर आप अच्छा मार्क्स आते हैं तो आपको रेगुलर मिलेगा, कम मार्क्स आते हैं तो आपको सेल्फ, लेकिन आपके फॉर्म पे डिपेंड करता है आप किसको फर्स्ट चॉइस रखना चाहते हैं, यानी रेगुलर को फर्स्ट चॉइस पे या सेल्फ फाइनेंस के। लेकिन अगर इसमें ईयरली फ़ी की बात करें तो जिन स्टूडेंट का रेगुलर में होगा, यानी कि इसमें होगा रेगुलर ही मान लीजिए, तो रेगुलर जिनका होता है उनको yearly eight thousand nine hundred seven seven nine hundred seven seventy rupees pay करना पड़ता है, और जिनका सेल्फ फाइनेंस होता है उनको twenty seven thousand seven hundred twenty rupees pay करना पड़ता है। ये फ़ी बेसिकली हो गया और Seats हो गया। लगभग पाँच कोर्स हैं। पाँच कोर्स में अगर हम बात करें तो civil, computer, electrical, electronics, mechanical, पाँच ब्रांच है वहाँ पे। हर एक ब्रांच का जो Seats है वो सेवेंटी टू Seats है। टोटल अगर फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री सिक्सटी हो गया। हालांकि आज के टाइम में ऐसा है, रियलिटी है कि ये भी कि सेल्फ फाइनेंस में Seats फुल नहीं हो रहे हैं, रेगुलर का Seats फुल हो जाते हैं, क्योंकि बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो एडमिशन लेना ही नहीं चाहते कहाँ, सेल्फ फाइनेंस वाले में। नेक्स्ट अगर हम बात करें यहाँ पे तो आपके जो फॉर्म फिल करने का जो चार्ज है मैं आपको पहले ही दिखा दूँ। Faculty of engineering and technology में देखिए सेवन हंड्रेड दिखा रहा है, तो आपका जो diploma है faculty of engineering and technology के अंदर में आता है, दैट्स वाई आपका जो चार्जेज लगेंगे वो सेवन हंड्रेड। इसके अलावा यहाँ पे रिजर्वेशन भी है, तीस परसेंट मुस्लिम स्टूडेंट का, ten percent Muslim women, ten percent O B C, यानी टोटल फिफ्टी परसेंट। इसके अलावा जिनके अंदर डिसेबिलिटीज हो, जो इंटरनल स्टूडेंट है जामिया का, कश्मीरी माइग्रेंट, जम्मू कश्मीर के स्टूडेंट हो गए, और आउटस्टैंडिंग प्लेयर हो, एनसीसी कैडेट, एनएसएस सर्टिफिकेट हो, एनएसएस का, इन सभी स्टूडेंट को यहाँ पे रिजर्वेशन मिलता है। इसके अलावा पहले आपको फिर से मैं बता दूँ, आपका जो questions paper रहेगा वो आ, मैं पहले ही क्लियर कर दूँ क्वेश्चन, क्योंकि लास्ट चीज़ें बदल गया है। पेपर जो है हंड्रेड एम सी क्यू रहेंगे पहला, और वो हंड्रेड एम सी क्यू जो है वो थर्टी थ्री, थर्टी थ्री और थर्टी थ्री या थर्टी फोर कह लीजिए। थर्टी थ्री फिजिक्स हो गया, केमिस्ट्री हो गया और मैथ्स हो गया, यानी टोटल आपका हंड्रेड हो गया। हंड्रेड एम सी क्यू रहेंगे। आपको इन सबको तैयार कहाँ से करना वो तो हम बात करेंगे ही, लेकिन एक तो ये है कि आपको हंड्रेड एम सी क्यू रहेगा, टू आवर का पेपर रहेगा, और पेपर जो होगा वो इंग्लिश मीडियम, यानी इंग्लिश लैंग्वेज में पेपर, हिंदी लैंग्वेज में पेपर नहीं आता है, तो यानी पेपर किस में हुआ, लैंग्वेज इंग्लिश में। इसके अलावा अब जैसे सिंपल सी बात है, एक कॉमन सा डाउट होगा कि हम क्या diploma में देना चाहते हैं, एलिजिबल है या नहीं। देखिए एक तो यह है कि आपको पता ही, जहाँ तक हमें अब तक पता चल पाया है, आई थिंक फिफ्टीन अप्रैल को आपका पेपर है diploma का। अगर फिफ्टीन अप्रैल को diploma का पेपर है तो इनका जो एडमिट कार्ड है वो अराउंड अप्रैल के फर्स्ट वीक में आपका एडमिट कार्ड आ जाएंगे, यानी अप्रैल के फर्स्ट वीक कह लीजिए उसमें एडमिट कार्ड आ जाएगा। जैसे ही आएगा उसके बाद आप entrance दे पाएंगे। रहा सवाल entrance सेंटर का लेकर, तो सेंटर जो है आपका दिल्ली ही रहेगा, इसके अलावा और कहीं नहीं मिलेगा, यानी सेंटर जो आपका एग्जाम होगा दिल्ली में होगा। इसके अलावा मेरिट के बेस पे एडमिशन मिलेंगे, यानी कि जो भी आपका entrance दिए, जो भी मेरिट बनाए, उसी के बेस पे आपको एडमिशन मिलेगा। ये नहीं कि हाँ लाइक आपका ट्वेल्थ में अच्छा मार्क्स है या टेंथ में अच्छा मार्क्स है, तो ऐसा कुछ नहीं है, आपको मेरिट के बेस पे मिलेगा, पहला। दूसरा एक बात और यहाँ पे ऐड कर दें, चाहे टेंथ पास स्टूडेंट हो या ट्वेल्थ पास स्टूडेंट हो, दोनों अप्लाई कर सकते हैं, पहला। दूसरा इसमें यह भी है कि चाहे टेंथ बेस दीजिए या ट्वेल्थ बेस दीजिए, दोनों के लिए थ्री ईयर का कोर्स एक ही कोर्स होता है। मतलब थ्री, आप ट्वेल्थ करके आइए तो भी तीन साल ही आपको diploma देना पड़ेगा, और अगर ट्वेल्थ कर लिए तो भी आपको तीन साल ही देना पड़ेगा। दोनों में कोई फ़र्क नहीं है, एक ही डिग्री दोनों को मिलता है, कोई अलग नहीं है। ऐसा नहीं कि हाँ जो ट्वेल्थ है उसको अलग diploma का डिग्री मिलेगा और जो, जो लाइक ट्वेल्थ किए हैं उनको अलग, ऐसा कुछ नहीं है। टेन ट्वेल्व हो कोई डजेंट मैटर, आपको सर्टिफिकेट एक ही मिलेगा। ये रहा Jamia Millia Islamia का diploma का सीन। बाकी अभी हम थोड़ा सा आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और entrance टेस्ट का डेट के बारे में थोड़ा सा डिस्कस कर लेंगे, तो आपको फाइनली चीज़ें समझ में आ जाएगी। एक तो ये कि जामिया का जो प्रोस्पेक्टस, हालांकि आपको लगता हो कि 112 पेजेस का है, 21 पेजेस का है, बट एक्चुअल में ये कि आप इसके प्रोस्पेक्टस से बहुत कुछ यहाँ पे नॉलेज गेन कर सकते हैं, हासिल कर सकते हैं। सो, अब अगर हम बात करें यहाँ पे तो इम्पॉर्टेंट बात क्या है। सो, अब हम बात कर ले थोड़ा सा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। देखिए आप जहाँ कहीं से भी टेंथ पास हैं तो एटलीस्ट आपका 45% टोटल मार्क्स होना चाहिए, एटलीस्ट 45 मार्क्स। किस में? वो भी साइंस एंड मैथ में। यानी कि ऐसा मान लीजिए कि साइंस का मार्क्स और मैथ्स का मार्क्स मिनिमम इन दोनों में 45 मार्क्स 45 मार्क्स होना चाहिए, तभी आप एलिजिबल हैं। ट्वेल्थ के हिसाब से देखा जाए तो एटलीस्ट 40% होना चाहिए, यानी कि फिजिक्स और केमिस्ट्री और मैथ्स इन तीनों मिला करके एटलीस्ट 40% होना चाहिए। बस यही इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और कुछ नहीं है, मतलब सिंपल सी बात है। टेंथ आपका 45%, वो भी साइंस मैथ का चेक किया जाएगा। ट्वेल्थ में भी आपका साइंस मैथ का यानी फिजिक्स केमिस्ट्री और मैथ का चेक किया जाएगा, इन तीनों से एटलीस्ट 40% होना चाहिए। ये आपका एलिजिबिलिटी होगा diploma में एडमिशन लेने का। इसके अलावा अगर हम बात करें तो आपका टाइमिंग मेंशन है ढाई से साढ़े चार के बीच में, यानी दो घंटे का पेपर है। पंद्रह अप्रैल को इनका पेपर होगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें यहाँ पे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, चलिए ये हो गया पेपर को लेकर। अब हम बात करते हैं तैयारी कैसे करना है। तैयारी करने के लिए यह है कि आप है ना जामिया की ही वेबसाइट पर रहिए और यहाँ पे आने के बाद आपको मैं आपको दिखाता हूँ entrance टेस्ट syllabus का। हालांकि इस syllabus में कोई चेंज नहीं है, बट पेपर में जामिया के ही एक चीज़ देखने को मिलता है। यहाँ से diploma सेलेक्ट कर लीजिएगा और यहाँ से जो है diploma engineering टॉप पे रेगुलर self finance दिख रहा होगा, और इसके बाद यहाँ से आप कैप्चर डाल देंगे। ये हो गया एम बेल्स। बाकी जिस किसी भी स्टूडेंट को प्रीवियस ईयर का पेपर चाहिए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में WhatsApp नंबर है, आपको लास्ट फोर टू फाइव ईयर का पेपर मिल जाएगा, वो भी ओरिजिनल पेपर होगा, पीडीएफ होगा, आप इजीली एक्सेस कर सकेंगे। ये रहा देखिए, हालांकि अभी भी इनके pattern पे जाकर देखेंगे तो सिक्सटी सिक्सटी है, तो इसलिए मैं इसको दिखाना नहीं चाह रहा था, लेकिन इन सब में दिखाना ही जरूर चाहूँगा। जो syllabus है वो यही syllabus है, इस syllabus को पढ़ लीजिएगा, फिजिक्स का, केमिस्ट्री का, मैथमेटिक्स का। अब सवाल होगा कि इसको तैयार कहाँ से करें, तो हम इन शॉर्ट में समझाते हैं कहाँ से करें। देखिए सबसे पहले क्या करिए, आप एन सी ई आर टी जरूर पढ़िए, एन सी ई आर टी को दो तीन बार पढ़ लीजिएगा। कोई भी गाइड हो चलेगा, कोई भी गाइड किसी भी पब्लिकेशन का गाइड है तो भी, नहीं है तो भी चलेगा, नहीं है तो मैं आपको सजेस्ट करता हूँ। देखिए एक तो एन सी ई आर टी हो गया, दूसरा कोई भी सपोर्टिव बुक होता है ना, जैसे एस चंद का बुक हो गया, अगर एस चंद का बुक है बहुत अच्छी बात है, या और भी किसी भी पब्लिकेशन का बुक हो, कोई भी एन सी ई आर टी के अलावा कोई भी पब्लिकेशन का बुक हो साइंस मैथ का, उसको पढ़िए, उससे आपको डायरेक्ट सवाल हिट होते हैं। अब एक सवाल है कि गाइड ले या नहीं, देखिए गाइड है तो ठीक है, नहीं तो कोई ज़रूरत नहीं है। इसके लिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा, जैसे मान लीजिए मैं आपको दो तीन चीज़ें सजेस्ट करूँ। मान लीजिए आपके पास एन सी ई आर टी का क्वेश्चन है, सॉरी मान लीजिए आपके पास questions paper है, और या फिर ऐसे करिए, मान लीजिए कि आप एक केमिकल रिएक्शन इक्वेशन पढ़े हैं, सपोज करिए केमिकल रिएक्शन इक्वेशन, तो क्या करिए गूगल पे जाइए और सर्च कर लीजिए केमिकल रिएक्शन इक्वेशन एमसीक्यू। अब एमसीक्यू जो भी आएंगे एटलीस्ट तीन चार वेबसाइट आएंगे, शुरू के दो तीन वेबसाइट का जितना एमसीक्यू होगा लगा लीजिएगा उतना काफ़ी होगा जामिया का diploma निकालने के लिए। क्योंकि जामिया का diploma आज के टाइम में जो कट ऑफ जो जा रहे हैं वो हंड्रेड आउट ऑफ, अ, फिफ्टी से सिक्सटी के बीच में इनके कट ऑफ रहते हैं, और मतलब सिक्सटी या सेवेंटी, सेवेंटी शायद कह सकते हैं। लास्ट का एक बार कट ऑफ देख लीजिएगा तो कट ऑफ ज़्यादा नहीं जाता है, लेकिन हाँ ये कि अगर आपको अच्छा ब्र-, ब्रांच चाहिए तो याद रखिए सबसे ज़्यादा जो कट ऑफ होता है कंप्यूटर का होता है, दूसरा आपका सिविल का होता है, तीसरा जो नंबर पे mechanical and then electrical then electronics. तो यानी कि अगर आप अच्छा मार्क्स, अ, अच्छा ब्रांच चाहिए यानी कि कंप्यूटर चाहिए तो आपको जितना ज़्यादा से ज़्यादा हाई स्कोर करना पड़ेगा। बाकी इससे रिलेटेड कोई भी क्वेरी होगा कमेंट करिएगा। साथ में एक इन अनाउंसमेंट कर दें, देखिए स्टूडेंट को, Students Info के ब्याप में ऑलरेडी लास्ट स्टूडेंट काफ़ी सारे स्टूडेंट सेलेक्ट हुए हैं। अगर आप भी चाहते हैं तो एक नॉमिनल चार्ज यूँ, यूँ समझ लीजिए, नॉमिनल चार्ज पे आपको तैयारी कराया जाएगा। अ, डिस्काउंटेड प्राइस आएगा फिफ्टीन हंड्रेड पे कंप्लीट आपको तरह, अ, कंप्लीट जो है फिफ्टीन हंड्रेड पे आपको कंप्लीट प्रिपरेशन करा दिया जाएगा। अ, यानी कि जो भी स्टूडेंट्स diploma का तैयारी करना चाहते हैं। बाकी जिस भी स्टूडेंट को questions paper चाहिए, पेड पेपर है और बड़ा ही नॉमिनल चार्ज पे, कम से कम चार से पाँच सालों का ओरिजिनल पीडीएफ मिल जाएगा। उसके लिए इंस्टाग्राम पे मैसेज कर लीजिएगा, कोचिंग के लिए आप WhatsApp कर लीजिएगा। Thank you.